Assalamualaikum friends, welcome to my channel Reshma Khan recipes and vlogs. और आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आप सभी लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआ से हम लोग भी सब खैरियत से हैं। तो फ्रेंड्स आज मैं बहुत सिंपल डिश बनाने वाली हूँ, बहुत सिंपल रेसिपी बनाऊंगी। इसे आप नाश्ते में भी, सुबह या शाम के नाश्ते में खा सकते हैं, टिफ़िन में भी बच्चों को बनाकर दे सकते हैं। बहुत झटपट से बनने वाली रेसिपी है और इसको लगभग हम पाँच से दस मिनट में बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा नहीं कराए तो। तो रेसिपी का नाम बताती हूँ कि आज मैं बनाने वाली हूँ ब्रेड पिज़्ज़ा। तो चलिए कैसे बनाती हूँ तो देखिए सिंपल और इजी तरीके से बनाना बताऊँगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी ब्रेड पिज़्ज़ा।
तो फ्रेंड्स चलिए बिस्मिल्लाह कर कर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई को रख देंगे गैस पर। गैस की फ्लेम को मैंने हाई पर रख दिया है, उस पर कढ़ाई रख दी है और उसमें मैंने लगभग एक किलो यहाँ पर मैंने नमक ले लिया है, ठीक है। तो वन के जी यहाँ पर मेरा नमक है और इसको अच्छे से चारों साइड फैला लेंगे। और इस तरह का जो स्टैंड हो आपके पास जिस पे कि हम अपनी हांडी वगैरह या खाना रखते हैं, गर्म होता है, इस तरह का स्टैंड हो और आपके पास नहीं है तो इस तरह की कोई भी कटोरी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं स्टैंड का ही यूज़ कर रही हूँ, तो जो चाहें आप दोनों में से वो आप यूज़ कर सकते हैं। इसको ढक कर रख देंगे हाई फ्लेम पर, इसको हम प्री हीट कर लेंगे और जब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं, जब तक हमारी कढ़ाई जो है या कि जो हमारा होममेड ओवन है वो जो है एकदम प्री हीट हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने ले लिए हैं ब्रेड के, ठीक है, दो स्लाइसेस ले लिए हैं या दो ब्रेड ले लिए हैं मैंने। और इसको सबसे पहले हम हल्का हल्का बटर लगाएंगे दोनों ब्रेड पर। और ये मैं अपने स्टाइल में बना रही हूँ फ्रेंड्स। और यहाँ पर अब मैंने एक चम्मच भर कर ले लिया है वाइट वाला मेयोनीज़, तो इसको हम लगा लेंगे। और इसके ऊपर मैंने लगा दिए थोड़ी सी ग्रीन चिल्ली सॉस और साथ ही साथ यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा टमाटो केचप या फिर रेड चिली सॉस भी आप यहाँ डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं अपने ही स्टाइल में इसको बना रही हूँ, तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। तो I hope आपको भी पसंद आएगा और रेसिपी पूरी देखिएगा, छोटी सी आज की मेरी रेसिपी है, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो अच्छे से जो है चारों साइड इन तीनों सॉसेस को हम लोग फैला लेंगे। और अब यहाँ पर मैंने टमाटर को गोल गोल इस तरह से कट कर लिया है, जैसा आप चाहे छोटे चाहें तो छोटे में भी काट सकते हैं, चॉप भी करके डाल सकते हैं। और यहाँ पर मेरे पास रखा था थोड़ा सा पत्ता गोभी, तो मैंने उसको भी एकदम बारीक बारीक जो है काट लिया है और उसको भी चारों साइड इस तरह से फैला लेंगे। तो जैसे कि मैं बच्चों के लिए भी बना रही हूँ, टिफ़िन में भी आप इसको रख सकते हैं। तो ये काफ़ी हेल्दी है क्योंकि हम इसमें सब्जियों का भी यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ पर जो है सब्जियाँ ऑप्शनल हैं, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। और अगर आप चाहें तो सब्जियों की क्वांटिटी आप बढ़ा भी सकते हैं, जो सब्ज़ी आपको पसंद हो वो यहाँ डाल सकते हैं, कॉर्न भी डाल सकते हैं आप यहाँ पर। और यहाँ पर अब मैं डाल दूँगी शिमला मिर्ची, ठीक है, ग्रीन कैप्सिकम, तो उसको मैंने बारीक बारीक काट लिया था। और साथ ही साथ ऊपर से तो यहाँ पर मैं डाल दूँगी ऊपर से चिली फ्लेक्स और ऑर्गेनो और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च का पिसा हुआ पाउडर यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा इस पर स्प्रिंकल कर दिया है। तो जैसे टेस्ट और फ्लेवर बढ़िया आता है, जैसे कि पिज़्ज़ा हम खाते हैं, बिल्कुल सेम वैसा ही इसका फ्लेवर और टेस्ट आता है। तो इंशाल्लाह ज़रूर आप लोग बनाइएगा, बहुत पसंद आने वाला है। ऊपर से मैंने एक अमूल चीज़ स्लाइस जो है इस पर रख दिया है, थोड़ा सा उसके ऊपर और हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स और ऑर्गेनो। तो मुझे जो है काफ़ी ज़्यादा चिली फ्लेक्स बहुत ज़्यादा पसंद है इसका टेस्ट जो है, अगर आप लोग चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। और थोड़ा सा और मैंने काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है तो यहाँ हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा जो है वो रेडी हो गया है। अब यहाँ पर इसको हम जो है करेंगे बेक। तो हमारा ये होममेड अवन जो है वो अच्छा सा प्री हीट हो गया है। और अब इसमें आराम से और बहुत ही ज़्यादा केयरफुली हम इसके ऊपर प्लेट मैंने इस तरह की सिल्वर की रख दी है, जैसा भी आप बर्तन चाहें वो इसमें रख सकते हैं, जिससे कि हमारे जो ब्रेड पिज़्ज़ा है वो जिसमें आराम से सेट हो जाएँ। और थोड़ा सा हम इसके ऊपर ढक देंगे, इस तरह का मैं सिल्वर का ढक्कन ढक रही हूँ। इतना आपको रखना है इसको थोड़ा नीचे कि हमारा जो ऊपर का ढक्कन या जो भी बर्तन आप रखें वो हमारे चीज़ से चिपके नहीं। और देखिए माशाल्लाह फटाफट से एकदम चार से पाँच मिनट में हमारा जो चीज़ है वो मेल्ट हो गया है। बहुत बढ़िया लग रहा है, बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही थी ऑर्गेनो की। तो मेरे तो मुँह में बहुत ज़्यादा पानी आ रहा है और यहाँ बच्चों से भी रुका नहीं जा रहा है। और माशाल्लाह देखिए बहुत ही टेस्टी सा हमारा ये नाश्ता भी बोल सकते हैं इसको आप। बनकर रेडी हो गया है और माशाल्लाह देखिए कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है देखने में ही, कितना टेस्टी लग रहा है ना। तो बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी था, जैसा कि आपने देखा फ्रेंड्स कितना इजी सिंपल था। और नीचे से भी देखिए एकदम क्रिस्पी हो गया है। तो इसको मैं आपको कट कर कर दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स आज की जो वीडियो है इंशाल्लाह आपको पसंद आई होगी और पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और देखिए इस तरह से मैं कट कर कर दिखा रही हूँ। और माशाल्लाह जो चीज़ है बहुत बढ़िया सा जो है वो मेल्ट हो गया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। खाने में बहुत टेस्टी लग रहा था, बहुत लाजवाब। तो तो आप लोग भी क्या सोच रहे हैं देखकर, आपके भी मुंह में पानी आ रहा है ना? तो ये रेसिपी ही ऐसी है कि बच्चों के और बड़ों के मुंह में पानी आ जाता है देखकर। तो फ्रेंड्स झटपट से पाँच से दस मिनट में बनने वाली रेसिपी है ये आज की हमारी। तो आप लोग भी बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए। सुबह शाम के नाश्ते में आप इसको बनाइए, टिफ़िन में दीजिए बच्चों के। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है, जैसे कि इसमें चीज़ है, बटर है और इसमें सब्जियाँ भी हैं। अगर और भी आपके बच्चे कोई सब्ज़ी खाना पसंद करते हो तो आप उसको भी डाल सकते हैं या सब्ज़ी इसको स्किप भी कर सकते हैं, ऐसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। तो यहाँ पर मैं टमाटो केचप और ग्रीन चिल्ली सॉस के साथ इसको सर्व कर रही हूँ। माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बहुत टेस्टी बना था, खाकर भी आपको बताऊँगी। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए, बनाइए, इंजॉय कीजिए बच्चों के साथ, बड़ों के साथ।
तो हेल्थी सा आज की हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी तो comment box में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर रेसिपी पसंद आई हो फ्रेंड्स तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियो को और सपोर्ट कीजिए मुझे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही सिंपल और इजी घरेलू रेसिपी अगर आप चाहते हैं सीखना तो मेरे चैनल को आप आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आप भी हमारी यूट्यूब फैमिली से जुड़ सकें और ऐसे ही अच्छी अच्छी रेसिपी का मज़ा ले सकें। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी रेसिपी के साथ फिर से आपके साथ हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।